Hello friends, welcome back to food funda khushboo. अभी विंटर सीज़न यानी कि सर्दी का मौसम चल रहा है तो चलिए क्यों ना हम बनाएँ सर्दी के मौसम में गरम गरम vada pav. आज इस vada pav के साथ हम बनाएँगे mumbai style vada pav, जिसमें हम बनाएँगे लाल थेचा और हरा थेचा। सबसे पहले हम vada pav बनाने के लिए बेसन का घोल कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने बेसन लिया है। साथ में मैंने डाला है थोड़ा सा चावल का आटा, ये optional है। अब इसमें डाली है मैंने थोड़ी सी ajwain. चावल के आटे से थोड़े क्रिस्पी बनेंगे वड़े, इसलिए मैंने चावल का आटा डाला है। फिर हमने डाली है थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च, साथ में थोड़ी सी hing, नमक, और हमें इसे मिक्स कर लेना है। हम सबसे पहले घोल इसलिए बना रहे हैं क्योंकि हमें घोल को करीबन आधा घंटा रेस्टिंग टाइम देना है। अब इसमें मैंने डाला है एक छोटी सी चुटकी baking soda, ये optional है, अगर आप चाहें तो डालें। अब धीरे धीरे हमें इसे मिक्स करना है और इसे हल्के हाथ से करें ताकि इसमें देखिए हवा भर जाए, जिससे ये लाइट हो जाए। हमारा जो बैटर है वो लाइट होना चाहिए और ना मीडियम चाहिए हमें, ना ज़्यादा थिक चाहिए, ना ज़्यादा पतला चाहिए। अब हम इधर तैयारी करते हैं लाल चटनी पाउडर, जो सूखी लाल चटनी का पाउडर होता है। इसके लिए मैंने एक तेल गरम किया है कढ़ाई में, फिर मैंने डाला है गार्लिक्स। हमें लहसुन के ये जो मैंने क्लोव्स लिए हैं इन्हें सौधे कर लेना है। इंग्रेडिएंट्स की सारी लिस्ट आपको मेरे बॉक्स में मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये लहसुन देखिए हमारा सौदे हो चुका है, हल्का ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और अब इस तेल में मैं डालूँगी सफ़ेद तिल और इसे भी मुझे सेक लेना है। देखिए तिल हमारे सिक गए हैं, लाइट ब्राउन से होने लगे हैं। अब इसमें हम डालेंगे सींगदाना। ये लाल सूखी चटनी का जो पाउडर है ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और इससे ही vada pav में प्रॉपर ऑथेंटिक टेस्ट आता है। और आज हम मुंबई स्टाइल बना रहे हैं तो फिर बनाना ही चाहिए था ये। अब साथ में मैंने डाला है सूखे नारियल का पाउडर, इसे भी हमें सेक लेना है साथ में। ये देखिए सब अच्छे से रोस्ट हो गया है। अब गैस बंद कर देते हैं और मिक्सी में इसे हमें ब्लेंड कर लेना है। इसमें हम तिल, सींगदाना, लहसुन पाउडर और साथ में मैंने डाला है लाल मिर्च का पाउडर, दो तीन चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, और इसे मिक्स करके देखिए मेरी रेड चटनी तैयार है। अब हम बनाएँगे ग्रीन थेचा या green chutney. इसके लिए मैंने धनिया पत्ती, करी पत्ता, हरी मिर्च, अदरक और जीरा और नमक, इन चारों को पीस लिया है, इन चारों पांचों चीज़ों को। अब हम मसाले की तैयारी करते हैं। उसके लिए हमने फिर से पैन में तेल गरम किया है, फिर हमने राई को क्रैकल किया है, उसके बाद hing पाउडर और करी पत्ता। जब करी पत्ता अच्छे से क्रैकल हो जाए, देखिए मेरा करी पत्ता अच्छे से रोस्ट हो गया है। अब इसमें मैंने डाला है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट जो मैंने मिक्सी में ब्लेंड कर लिया था।
अब इसमें हम डालेंगे हल्दी हल्दी पाउडर और अब बॉयल potato जो मैंने ऑलरेडी बॉईल करके रखे हैं, जिनको मैंने मैश कर लिया है, आलू का ठंडा होना बहुत ज़रूरी है, इसे हम डाल के मिक्स करेंगे। साथ में मैंने डाला है garam masala और धनिया पत्ती, यानी कि नमक, हल्दी, garam masala और धनिया पत्ती। थोड़ा सा lemon juice आप इसमें अभी डाल सकते हैं। और जब ये मसाला ठंडा हो जाए तो इसके हमें बॉल्स बना लेने हैं। ये देखिए इस तरीके से बॉल्स बन जाएंगे। मैंने तेल थोड़ा कम डाला था मसाला बनाते समय, अगर आपको ऐसा लगे तो आप तेल की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा सकते हैं। सारे बॉल्स आप इस तरीके से रेडी करके रख लीजिए। देखिए इस तरीके से अच्छे से रेडी हो गया है बिना स्टिकी हुए। मेरा बैटर भी रेडी है। अगर आपको लग रहा है कि आलू का मसाला आपके हाथ में चिपक रहा है तो थोड़ा सा अपने हाथ को ऑयल से ग्रीस कर लें। तेल गरम है कढ़ाई में तलने के लिए, बैटर मेरा रेडी है, ना ज़्यादा गीला ना ज़्यादा टाइट। अब हम इस तरीके से वड़ों को तल लेंगे। एक एक करके वड़े तलते जाएं। ये देखिए इस तरीके से हम वड़े तल लेंगे। ये वड़े vada pav हम बनाने वाले हैं, वरना ये वड़े इस तरीके से भी अच्छे लगते हैं खाने में। आप चाय के साथ में शाम को इन वड़ों को बनाएं और इसे एंजॉय करें, वो भी बहुत अच्छे लगेंगे। हमारे वड़े रेडी हो रहे हैं। क्रिस्पी गोल्डन कलर हमें वड़ों का करना है। और साथ साथ में जो चूड़ा हो रहा है साथ में बेसन का, साइड साइड में आप देखेंगे, उसे भी हम निकाल लेंगे। Vada pav में इस चूड़े से क्रिस्पीनेस आती है। लो फ्लेम पे ही हमें वड़ों को तलना है। जब बस डालें वड़े तब आप ध्यान रखें कि तेल का टेम्परेचर थोड़ा मीडियम हो और बाद में हमें इसे लो फ्लेम पे तल लेना है ताकि ये कच्चे ना रहें अंदर तक। मेरे वड़े रेडी हो गए हैं। अब साथ में मैं इस तेल में मैंने हरी मिर्ची को फ्राई कर लिया है। मेरा सामान सब रेडी है। इमली की चटनी, धनिए की चटनी, ठेचा और लाल सूखा पाउडर। हमारे वड़े रेडी हैं। तो चलिए vada pav बनाते हैं। इसके लिए मैंने पाव ली है। पाव को बीच में से कट कर लें। अब हम इसमें एक तरफ इमली की मीठी चटनी लगाएंगे और धनिए की चटनी। आप चाहें तो मीठी चटनी अवॉइड कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से अपना vada pav बना सकते हैं। और अगर आपको vada pav को ग्रिल करना है तो दोनों तरफ बटर लगा के इसे आप तवे पे भी सेक सकते हैं। ग्रिल vada pav भी अच्छा लगता है, पर आज हम ये ऑथेंटिक स्टाइल vada pav बना रहे हैं। इसमें हमने लगाई एक तरफ ये मीठी चटनी, एक तरफ धनिए की चटनी। और अब हम इसमें डालेंगे हमारा लाल सूखा पाउडर, जो vada pav को बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग टेस्ट देने वाला है। इस पाउडर को आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं फ्रिज में। ये और भी सब डिशेस के साथ में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसमें जाएगा मेरा गरम गरम वड़ा और ये vada pav रेडी है खाने के लिए। तो सर्दी के मौसम में बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए और रेसिपी को शेयर कीजिए। Enjoy the recipe and please comment. Thank you for watching my video.